गाइस, स्वागत है मेरे channel intraday guide Shivansh Bhasin पे। सो गाइस, जिस तरीके से आज हमने देखा मार्केट को, तो मार्केट एक तरीके से साइडवेज रही, साइडवेज मार्केट थी, पर जो हमने आपको स्टॉक्स प्रोवाइड कराए थे गाइस, वो स्टॉक्स ने आउट परफॉर्म करा। गाइस अगर हम बजाज फाइनेंस की बात करें तो मैंने आपको 4000 का लेवल पे बाय करवाया था बजाज फाइनेंस, और आपको बता दिया था गाइस कि जो उसके टारगेट हैं वो 36 से 40 रुपये तक के आप टारगेट्स अचीव कर सकते हो, और वो उससे भी ऊपर गया। सो हमने इस पर्टिकुलर पे अपनी ऑप्शन के थ्रू बाइंग भी कर रखी थी, तो उस पर भी हमें अच्छा खासा फ़ायदा हुआ। और गाइस अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, जो था L&T Infotech, उस पर भी मैंने आपको बाय की सलाह दी थी एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर निकले तो हमारा फर्स्ट टारगेट हिट हो गया था। सो प्रोबेबली जो हम इंटरडे टारगेट्स लेकर चलते हैं वो फर्स्ट टारगेट ही लेकर चलते हैं। डिविस लैब शॉर्ट था, जी शॉर्ट था, सॉरी डिविस लैब बाय था, उसके भी टारगेट्स दोनों हिट हुए। जी शॉर्ट था और उसके भी टारगेट हिट हुए। HDFC life buy था गाइज, उसके भी टारगेट हिट, यानी कि 5 स्टॉक्स आपको प्रोवाइड कराए गाइज, और पांचों के पांचों के हमारे टारगेट्स हिट हुए, चाहे मार्केट जितनी भी साइडवेज ऊपर या नीचे होती रहे। अब गाइज करना क्या है, मार्केट अभी साइडवेज चल रही है, कोई पैटर्न डेवलप हुआ है मार्केट पे या नहीं हुआ उसके बारे में अब हम देखेंगे, और मार्केट कहाँ तक जा सकती है, बैंक निफ्टी में किस तरीके से स्ट्रैटेजी आपको बनानी चाहिए, बैंक निफ्टी के बारे में बात करेंगे। और गाइज 30 सितंबर को जब मंडे को मार्केट ओपन होगी तो उसी के साथ हमारा ग्रुप, जो व्हाट्सएप ग्रुप आपको बताया गया था गाइस स्टॉक मार्केट का कोर्स का, वो भी ओपन हो जाएगा, और तब से हम अपनी जर्नी स्टॉक मार्केट के ट्रेनिंग की स्टार्ट कर देंगे। सो गाइस ये थंबनेल आप देख सकते हैं, ये अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको सेम वीडियो दिखेगी थंबनेल की, इसे क्लिक करिए गाइस, स्टॉक मार्केट लर्निंग के बारे में आपको सिखाया जाएगा, Technical Analysis के बारे में आपको सब बताया जाएगा। जाके क्लिक करिए मेरी वीडियो पे, आपको सारी डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी किस तरीके से क्या क्या करवाया जाएगा। सो गाइस सबसे पहले हम बढ़ते हैं बर्जर पेंट्स की तरफ। बर्जर पेंट्स बाय करने की सलाह दी जाएगी गाइस आपको। 438 के पास मिलता है, ऊपर मिलता है, आसपास मिलता है तो बाय करिएगा, क्योंकि 441 करंट मार्केट प्राइस है। सो थोड़ी बहुत डिप देता है, 2-3 रुपए की बाय करिए for a target of 444, 449। Stop loss जो आपको मेंटेन करना है गाइस 434 का मेंटेन करना होगा। कोल इंडिया शॉर्ट, हमने देखा था कि कल एक कोल इंडिया में बहुत तेज़ी से मूवमेंट आई थी, तो वो हमारे लिए एक शॉर्ट का कैंडिडेट है। आज भी वो गिरा तो कल भी वो गिरेगा गाइस। एक दिन उछाल आने के बाद कोई बात नहीं, वो अपने रेजिस्टेंस पे आ गया था तो हम दोबारा शॉर्ट करेंगे। इसे सेल करने की सलाह दी जाएगी। 196, 192 तक के टारगेट्स मुझे लगता है कि कोल इंडिया दिखा सकता है। 203 क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना पड़ेगा कोल इंडिया के अंदर। इंडसइंड बैंक शॉर्ट करने की सलाह दी जाएगी गाइस। 1480 का इसका CMP है, 1478 के नीचे मिलता है तो ही गाइस शॉर्ट करिएगा विद अ क्लोजिंग कैंडल। आपको बता चुका हूं मैं कैसे क्लोजिंग कैंडल फाइंड करनी है आपको। 1471, 1463 तक के टारगेट्स आपको मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस आपको 1492 का मेंटेन करना है।
भारती एयरटेल गाइस बाय करने की सलाह दी जाएगी। काउंटर बहुत बढ़िया काउंटर है और अभी भी मुझे लगता है कि इस पर एक अपसाइड बाकी है। 349 का आपको करंट मार्केट प्राइस मिल रहा है गाइस। टॉप लॉस आपको 344 का मेंटेन करना है। टारगेट जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 354, 359 तक के एक्सपेक्ट करके भारती एयरटेल के अंदर हम चल सकते हैं। लास्ट आता है गाइस SRF। SRF को शॉर्ट करने की सलाह दी जाएगी गाइस। रिस्की स्टॉक है, थोड़ा ध्यान से ट्रेड करिएगा इस पर्टिकुलर स्टॉक में, क्योंकि ये जो मूवमेंट देता है तो दोनों साइड में मूवमेंट देता है और बहुत फास्ट तरीके से मूवमेंट देता है, तो इस पर आपके लॉस होने के चांसेस थोड़े बढ़ सकते हैं। सो गाइस 2752 का इसका CMP है, 2761 का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। 2744, 2738 तक के टारगेट्स आप इस पर मीट करके देख सकते हैं, आपको पता है कि ये टारगेट आ सकते हैं। सो गाइस आप नीचे देख रहे हैं Telegram Channel, Telegram Channel पे आप ज्वाइन हो सकते हैं, यहाँ पर भी आपको थोड़ी बहुत डिटेल्स मिल जाएंगी। और गाइज चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं। आप चार्ट्स में किस तरीके से हमें क्या दिख रहा है उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। गाइज उससे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा, थोड़ी इंपॉर्टेंट बात आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये मेरा यूट्यूब चैनल है। यूट्यूब चैनल पे आपको मैं दिखा देता हूँ कि ये मेरी वीडियोस जो भी है जो मैं अपलोड करते रहता हूँ, इस पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो अपलोड करी थी 5 दिन पहले स्टॉक मार्केट के कोर्स के बारे में, Technical Analysis के फ्री कोर्स के बारे में। इसी पे आपको व्हाट्सएप ग्रुप की सारी डिटेल सब कुछ मिल जाएगा, इसे जाके ज़रूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक आपको मिल जाएगा, साइड बाय साइड आपको यहाँ पर वीडियो के एंड पे भी आपको इस वीडियो का टाइटल शो कर जाएगा, तो जाके ज़रूर देखिएगा। गाइस दूसरी बात, अगर हम कोर्स की बात करें तो आपको मैंने बताया था कि आप मुझे मेल भेज सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे तो आपको मैं व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड कर लूँगा। गाइस देख सकते हैं बहुत से लोगों के मेरे पास मेल आ चुके हैं। इन लोगों को मैं व्हाट्सएप ग्रुप का एक लिंक है वो लिंक शेयर कर दूंगा। संडे तक आपको एक ग्रुप का लिंक शेयर हो जाएगा और आप मंडे तक ऐड हो जाएंगे। तो गाइस जो भी लोग मुझे मेल लिख रहे हैं वो वरी ना करें, उन्हें एक लिंक मिल जाएगा। जो भी व्हाट्सएप पे मुझे आप लोगों ने जो भी मैसेजेस भेजे हैं गाइस, उन लोगों को भी ऐड कर दिया जाएगा और उनको भी एक लिंक भेज दिया जाएगा और आप व्हाट्सएप ग्रुप पे डायरेक्टली ऐड हो जाएंगे। गाइस व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन पे या अपने सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे कहीं नहीं डालने वाला हूँ, क्योंकि बहुत जो इंटरेस्टेड नहीं है वो लोग भी ऐड हो जाएंगे और फिर फालतू की बातें होंगी या बहुत ज़्यादा केओस हमें देखने को मिल जाएगा। तो गाइस जो सिर्फ हम देख सकते हैं कि जो अच्छे से लर्न करना चाहते हैं, जो मार्केट को समझना चाहते हैं, जो हम देख सकते हैं स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे, जो हम जिस तरीके से पढ़ाएंगे या सिखाएंगे, जो डिस्कशन हम करेंगे। गाइस अकेला मैं ही वहाँ पर मैसेज नहीं भेजूंगा, आप लोग भी मैसेज भेजेंगे, पर मैसेज में आपको मैं पहले बता देता हूँ क्या होना चाहिए। सिर्फ हम लर्निंग्स की बात करेंगे। आप अगर कोई पर्टिकुलर मैसेज ये भेजते हैं कि ये पर्टिकुलर मैंने स्टॉक बाय कर रखा है, इस पर क्या करे या वो करे, सो गाइस आपको उसी टाइम एट अ टाइम आपको ग्रुप से निकाल दिया जाएगा। कोई भी आपके पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड, कॉल से रिलेटेड कोई भी बात नहीं होगी, सिर्फ लर्निंग से रिलेटेड होगी। हाँ, अगर आपने कोई पोजीशन होल्ड कर रखी है, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर्टिकुलर चार्ट पे आपको क्या दिख रहा है या क्या है, तो वो शेयर हो सकता है, पर मैंने ये पोजीशन बनाई हुई है, मैं क्या करूँ, तो आपको ग्रुप से एट the time निकाल दिया जाएगा गाइस।
सो कहीं आपको अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझे अभी भी मेल लिख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे आपको मेल आईडी दिख जाएगी या मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिखेगा, वहाँ पर आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज डाल सकते हैं, अपना नाम और अपना नंबर, और आप इंटरेस्टेड हैं कि नहीं है, तो मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। गाइस आपको एक लिंक शेयर कर दिया जाएगा, यहाँ पर आपको कोई लिंक नहीं शेयर करा जाएगा। सो जिन जिन लोगों ने मुझे यूट्यूब के अपने कमेंट सेक्शन के अंदर भी नाम भेजे हुए हैं उन्हें भी मैं एक लिंक भेज दूंगा उनके नंबर के थ्रू। सो गाइस अब चार्ट की तरफ बढ़ते हैं और चार्ट पे देखते हैं कि किस तरीके से बैंक निफ्टी शो कर रहा है। निफ्टी मैं आपको बता चुका हूँ कि जब हमें दो इंडेक्स की जगह अगर एक इंडेक्स में सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है तो हम उसी पे पहले फोकस रखेंगे। सो गाइस आप देख सकते हैं कि आज मार्केट की स्टार्टिंग कैसे हुई, उसकी तरफ से हम ध्यान देते हैं। सो मार्केट ने कल क्लोज करा था इस लेवल पे, इस कैंडल। सो इस कैंडल पे को क्लोज करने के बाद मैंने आपको क्या सलाह दी थी गाइस, आपको ये बताया गया था कि जब ये 29,800 या 29,775 का लेवल तोड़ता है, जो कि आपको ये बताया था, ये लेवल आप देख रहे हैं, ये लाइन आपको खिंची हुई है, ये लेवल जो मैंने आपको बताया था, जैसे ही ये लेवल टूटता है 29,775 का लेवल टूटने का मतलब मैंने आपको 10 बार बता चुका हूँ गाइस, टूटने का मतलब जैसे इस लाइन का टूटने का मतलब है यहाँ पर ये क्लोजिंग दे रहा है, शैडो छोड़िए, हम नहीं ट्रेड लेंगे जब तक इसके नीचे रेड कैंडल पे क्लोज नहीं करता, और अगली जो रेड कैंडल होगी वो भी रेड कैंडल होनी चाहिए, तो ही हम यहाँ पर अपना ट्रेड इनिशिएट करेंगे। सो कोई ट्रेड नहीं बना शॉर्ट साइड में। दूसरी बात, आपको बाय पोजीशन की सलाह मैंने कब दी थी, जब ये 38% का रिट्रेसमेंट लेवल है, यानी कि 30,140 का लेवल अगर ये तोड़ता है अपर साइड में, तो ही आपको अपनी बाय पोजीशन बनानी पड़ेगी, और फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट और अपने स्टॉप लॉस को आप ट्रेल करते रहेंगे जिस तरीके से आपको बताया गया था। काम किस तरीके से करा, ऊपर मार्केट ने अपना थोड़ा हाई मारा और उसके बाद तुरंत मार्केट नीचे आ गया, और नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं इस लेवल पे मैंने आपको शॉर्ट की सलाह दी थी और इस लेवल के वो 40-50 पॉइंट नीचे भी गया, यानी कि अगर आपने इस लेवल को समझ के शॉर्ट करा होता तो आप लॉस में ही निकलते गाइस। क्यों निकलते? क्योंकि मैंने आपको बताया था क्लोजिंग कैंडल जब तक नहीं होगी तब तक आप ट्रेड नहीं करना, वरना एक्चुअली में जाके आपको लॉस ही होगा। देख सकते हैं इस तरीके से अगर आप यहाँ पर अपनी बाय पोजीशन बनाते हैं और अगर आप ये टारगेट लेकर चलते हैं, 5 मिनट के अंदर आपको जो प्रॉफिट हो रहा है वो सारा का सारा 1 मिनट के अंदर आपका लॉस में बदल जाता, क्योंकि इसके नीचे ही जाके इसने क्लोजिंग दी है। सो इसी तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा किस तरीके से हमें काम करना है। मार्केट हल्के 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 हम देखते रहे, 2 घंटे में नीचे आई, फिर यही सपोर्ट लिया, आप देख सकते हैं यहाँ पर एग्जैक्ट यहाँ सपोर्ट लिया, मार्केट ने एक रिकवरी दिखाई, रिकवरी दिखाने के बाद 38% के रिट्रेसमेंट लेवल पर इसने रेजिस्टेंस फेस करा, दोबारा मार्केट नीचे आई। सो गाइस ये एक साइडवेज था, ना हमें बाय का लेवल मिला ना हमें शॉर्ट करने का एक लेवल मिला। तो मार्केट अभी एक साइडवेज ट्रेंड में चली गई है और वहाँ पर काम कर रही है। सो एक पैटर्न दिख रहा है गाइज, वो एक हम कह सकते हैं एक अच्छा पैटर्न तो नहीं है, मतलब हमारा अगर हम कहें कि एक परफेक्ट पैटर्न बना हो वो गाइज, पर एक cup and handle कप एंड हैंडल का एक पैटर्न बना हुआ है। ये आप देख सकते हैं कि ये जो लेवल आपको दिख रहा है, ये जो लेवल है, ऐसे अगर हम एक ऐसे लेकर जाएं, ये देख सकते हैं ये जो लेवल है ये कप है और जो ये रेंज बनी हुई है गाइस, आप ये जो रेंज देख रहे हैं जो ये कंसोलिडेट कर रहा है, आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ, एक सेकेंड। ये देख सकते हैं यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ और नीचे से मैं ऐसे गया, आप जो कर्सर है उसको फॉलो करिए। ये देखिए ये कप बनाया और कप बनाने के बाद ये इसका हैंडल है, यहाँ ये कंसोलिडेट कर रहा है। सो एक कप एंड हैंडल का इसने एक फॉर्मेशन करा है। So guys cup and handle का एक फॉर्मेशन करा है, तो यानी कि ये बुलिश कप एंड हैंडल है। सो आपको कप एंड हैंडल का जो टारगेट और जो स्टॉप लॉसेस है जो मैंने आपको बताया डिट्टो सेम है गाइस। कैसे, ये आप देख सकते हैं ये एक रेंज है, ये ऊपर की साइड की हैंडल की रेंज है और ये नीचे की साइड की हैंडल की रेंज है। ये जो मैंने नीचे आपने लाइन पहले से ही खींची है, इस लाइन के ऊपर अगर आपको मिलता है, इस लाइन के ऊपर यानी कि 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल के ऊपर आपको मिलता है, कभी भी 30,140 150 के ऊपर कैंडल क्लोज करते हुए अगर आपको मिलता है बैंक निफ्टी, तो आपको बाय पोजीशन बनानी है। पहला टारगेट जो आपका होगा वो आपका टारगेट होना चाहिए 30,365 या 300 तक का अप्रॉक्स टारगेट। और अगर ये नीचे की साइड में तोड़ता है, यानी कि अगर 29,775 का लेवल तोड़ता है, तो हमारा फर्स्ट टारगेट जो होगा गाइस, फर्स्ट टारगेट हमारा होगा 29,600 एंड हमारा जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो गाइस 29,450 या 400 का लेवल। सो आपको मैं रेंज बता चुका हूँ गाइस कि आपको डाउन साइड में 300 पॉइंट मिल सकते हैं और अपर साइड में आपको 200 से 250 पॉइंट मिल सकते हैं। इस रेंज के अंदर आपको ट्रेड करते हुए दिखे तो आपको ट्रेड नहीं लेना, क्योंकि आप कोई बात नहीं, आप एक दो दिन ट्रेड ना लीजिए। अगर आपको एक परफेक्ट ट्रेड मिल जाए तो आप जो 3 दिन आपने ट्रेड नहीं लिया तो आप उसका पूरा पैसा रिकवर कर सकते हैं। गाइस इसके ऊपर निकलना है तो बाय पोजीशन बनानी है, इस लेवल के नीचे निकलेगा तो बाय पोजीशन बनानी है। ऐसे इस फेक कैंडल से या ये शैडो से अगर आप कंफ्यूज होने लगे और आप सोचने लगे कि यार ये तो ऐसे ऐसे बढ़ रहा है बढ़ रहा है, मैं बाय कर लूँ बाय कर लूँ, तो आप हमेशा लॉस में निकलेंगे गाइस। जब तक ऐसे बुलिश कैंडल देकर ये क्लोज नहीं करता और दूसरी कैंडल भी बुलिश नहीं होती, तब तक आपको अपनी बाय पोजीशन नहीं बनानी है। और उसी साइड में आपको शॉर्ट में भी दो रेड कैंडल ज़रूर चाहिए होंगी, तभी आप अपनी पोजीशन को खड़ी करेंगे। सो गाइस जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि मेल और व्हाट्सएप पे आप लोगों ने जो मैसेजेस भेजे हैं उन लोगों को लिंक शेयर कर दिया जाएगा। जो अभी भी इंटरेस्टेड है, जो सीरियसली सीखना चाहते हैं और बिल्कुल परफेक्टली अपनी स्ट्रैटेजीज जो हम आपके साथ शेयर करेंगे उसे फॉलो करना चाहते हैं, तो गाइस कमेंट सेक्शन में भी आप मुझे शेयर कर सकते हैं अपना नंबर, या फिर मेल लिख दीजिए। मेल आपके लिए बहुत एक परफेक्ट ऑप्शन रहेगा और मेरे लिए भी आपको लिंक भेजना आसान रहेगा, या व्हाट्सएप पे भी आप मुझे मैसेज भेज सकते हैं। सो गाइज आप लोगों का रिप्लाई कर दिया जाएगा और लिंक आपको शेयर कर दिया जाएगा। तो गाइज इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके गाइज चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइएगा। बेल आइकन अगर आप नहीं दबाएंगे और सब्सक्राइब कर देंगे तो गाइज जो भी मेरी वीडियोस अपलोड होंगी, जो भी मैं चैनल यूट्यूब के अंदर वीडियो डालूंगा वो आप लोगों को दिखेंगी नहीं।
और आप फिर फ़ायदा उठा नहीं पाएंगे। सो गाइस बेल आइकन दबाइए और साइड बाय साइड वीडियो को लाइक करते जाइए। जो जो बंदा इस वीडियो को देख रहा है साइड में एक लाइक बटन है, दबा के चले जाइए, आप लोगों को 1 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो जो लोग इंटरेस्टेड हैं अभी भी, और ये जो आपके साथ ही मैं यूट्यूब वीडियोस ऐसी शेयर कर रहा हूँ, जो आप लोगों को सिखा रहा हूँ, जो आप लोगों को मैं रेगुलरली कॉल्स प्रोवाइड करा रहा हूँ गाइस, ये डेली बेसिस में आप लोगों को उन कॉल्स पे ट्रेड करके फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा, और मुझे ज़रूर बताइए। सो गाइस अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो अभी भी हम लोगों ने यहाँ पर ट्रेड नहीं लिया, आज हमने बैंक निफ्टी में कोई ट्रेड नहीं लिया, क्योंकि आपको बताया जो लेवल्स हम आपको बताते हैं उसी लेवल से हम खुद फॉलो करते हैं। तो आज हमने भी कोई ट्रेड नहीं लिया। क्रूड ऑयल की थोड़ी बहुत मैं स्टडी कर रहा हूँ गाइज, अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने सिर्फ अभी इस पर ही पर्टिकुलरली ट्रेड लिया था बजाज फाइनेंस पे, जो मैंने आपको बताया था। इस पर्टिकुलर जो मेरा ज़ीरोधा का है, जो ये पैनल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, उसमें मैं ट्रेड नहीं करता जनरली। मैंने आज यहाँ पर दूसरी बार या तीसरी बार ट्रेड करा। तो यहाँ पर मेरा कमोडिटी का भी हम मान के चले तो कमोडिटी का भी ऑप्शन नहीं ओपन है। सो आप देख सकते हैं गाइस कि किस तरीके से, अगर मैं क्रूड ऑयल की भी बात करूँ तो मैंने अपना सेलिंग ऑर्डर लगाया था, क्योंकि मुझे नहीं पता था कि यहाँ पर कमोडिटी का भी ओपन कराना पड़ेगा, मैंने शायद नहीं कराया। सो 4000 के आसपास मैंने अपनी यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बनाने की सोची थी, और एग्जैक्ट जो इसका लेवल था, अगर आप देखेंगे इसका लो, तो गाइस इसका लो था 3870 का। तो आप देख सकते हैं कि क्रूड ऑयल के चार्ट भी किस तरीके से फॉलो कर रहे हैं, तो इस पर भी आप ध्यान दे सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके गाइस मेरे साथ जुड़े रहिए, और मैं आपसे मिलता हूँ कल अगली वीडियो के साथ। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।